उत्तर प्रदेश के mainpuri जिले में एक खेत से 4000 साल पुराने हथियारों मिलने की खबर है। खेत से हथियार मिलने की चर्चा पूरे इलाके में फैल गई और किसी ने इस संबंध में स्थानीय पुलिस को सूचित कर दिया। इसके बाद यह मामला भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के संज्ञान में आया। उसने इन हथियारों को किसान से हासिल कर इसकी जांच कराई। प्राप्त तांबे के हथियारों की जांच के बाद शोध से परिणाम आए हैं। प्राचीन काल में भी भारतीय लड़ाकों के पास उन्नत हथियार थे। वे बड़े लंबे हथियार इस्तेमाल करते थे। हथियार काफी तेज और सोफिस्टिकेटेड आकार के होते थे। स्टारफिश के आकार के हथियारों का प्रयोग किया जाता था। अब प्रश्न है कि क्या इन हथियारों का प्रयोग कुरुक्षेत्र में हुई महाभारत की लड़ाई में किया गया था। किसान के खेत से मिले हथियारों की जांच के बाद कुछ पुरातत्वविदों ने इन्हें एंटीना तलवारों और हॉपून की उपाधि दी। इसके नीचे एक हुक लगा हुआ है। विशेषज्ञों के अनुसार प्राप्त हथियार 4000 साल पुराने हैं। आर्कियोलॉजी के निदेशक भुवन विक्रम का दावा है, साथ में गेरू रंग के बर्तनों के मिलने के कारण यह साबित होता है कि ये ताम्रपाषाण काल कॉपर एज के हथियार हैं। इसे मूल रूप से तांबे के युग की एक शहरी सभ्यता के रूप में भी जाना जाता है। हालांकि अध्ययनों से पता चला है कि इस प्रकार के हथियार मुख्य रूप से तांबे से बने होते थे। इनमें कांसे का प्रयोग नहीं होता था। ज्ञात हो कि कांसा हड़प्पा काल की एक बड़ी विशेषता थी। उन्होंने कहा कि निकटवर्ती सिनौली, मदारपुर और सकटपुर साइटों से लिए गए नमूनों पर एक कार्बन डेटिंग परीक्षण भी किया गया था। वे 2000 ईसा पूर्व 4000 साल पहले के साबित हुए हैं। खुदाई में शामिल विक्रम ने कहा कि यह पता लगाने की जरूरत है कि प्राचीन हथियार एक क्लस्टर में क्यों मिले।
इतिहासकार और पुरातत्वविद प्रोफेसर मानवेंद्र पुंडीर ने बताया कि ऐसा लगता है कि हथियार या तो उन बड़े समूह के योद्धाओं के हैं जिन्होंने युद्ध किया था, या फिर इन हथियारों को शिकार के लिए इस्तेमाल किया जाता होगा।
हथियार कहीं ले जाए जा रहा थे या फिर वे वहां बनाए जा रहे थे। इसके लिए रिसर्च की जरूरत है। एएमयू के इतिहासकार और पुरातत्वविद प्रोफेसर मानवेंद्र पुंधीर ने कहा कि ऐसा लगता है कि ये हथियार या तो बड़े समूहों के बीच लड़ाई के योद्धाओं के थे या शिकार के लिए इस्तेमाल किए गए थे।
जानकारों की माने तो तांबे के युग के दौरान युद्ध आम था, लेकिन इस पर और भी शोध करने की जरूरत है।
हालांकि इस पर और शोध की जरूरत बताई जा रही है। ऐसे ही हथियार डॉक्टर रामकृष्ण राजपूत म्यूजियम में संग्रहित है। ये 5000 वर्ष पुराने हथियार हैं। सर्वविदित है कि महाभारत काल में इस क्षेत्र की प्रतिष्ठा में महान उदय हुआ था। काम्पिल्य दक्षिण पांचाल की राजधानी थी और द्रौपदी के प्रसिद्ध स्वयंवर यहीं हुआ था। पूरे क्षेत्र को काम्पिल्य कहा जाता था, जिसका मुख्य शहर कंपिल हुआ करता था, जो दक्षिण पंचाल की राजधानी थी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब व बेल बजाना न भूलें।